नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
पंजाब कांग्रेस ने आम आदमी पार्टी और राज्य के सी एम भगवंत मान पर राजनीतिक बदले की भावना से काम करने का आरोप लगाया है। दरअसल अट्ठाईस सितंबर को पंजाब पुलिस ने कांग्रेस विधायक सुखपाल सिंह को आठ साल पुराने ड्रग्स तस्करी केस में गिरफ्तार किया है। सुखपाल की गिरफ्तारी के बाद कांग्रेस ने कहा, भगवंत मान सरकार कांग्रेस के खिलाफ राजनीतिक बदले की भावना से काम कर रही है, वो हमारे नेताओं को टारगेट कर रही है। हालांकि आपने इन आरोपों को खारिज करते हुए कहा, खैरा के खिलाफ कार्रवाई कानून के अनुसार की गई है। दिल्ली के मुख्यमंत्री और आप संयोजक अरविंद केजरीवाल से जब मीडिया ने पूछा, पंजाब के कांग्रेस विधायक की गिरफ्तारी के बाद इंडिया गठबंधन का भविष्य क्या होगा, इस पर केजरीवाल ने कहा, मैंने इसके बारे में सुना है, मुझे केस की जानकारी नहीं है। आप इंडिया गठबंधन से जुड़ी रहेगी, हम गठबंधन धर्म पूरी तरह निभाएंगे। केजरीवाल ने कहा कि पंजाब की भगवंत मान सरकार प्रदेश में नशे की समस्या को समाप्त करने के प्रति प्रतिबद्ध है, क्योंकि इसने युवाओं को नष्ट किया है, चाहे वो प्रभावशाली व्यक्ति हो या छोटे स्तर का व्यक्ति, कोई भी माफ नहीं किया जाएगा। केजरीवाल ने कहा, मैं किसी विशेष घटना पर टिप्पणी नहीं कर रहा हूं। केजरीवाल से जब पूछा गया कि विपक्षी इंडिया गठबंधन अब तक प्रधानमंत्री उम्मीदवार का प्रस्ताव क्यों नहीं कर रहा है, इस पर उन्होंने कहा, हमें एक ऐसी व्यवस्था तैयार करनी है जिससे भारत के एक सौ चालीस करोड़ लोग यह महसूस करें कि वे प्रधानमंत्री हैं। हमें लोगों को सशक्त बनाना है, एक व्यक्ति को नहीं।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।